Hello friends, welcome to Exam Soch YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे SSC mts के टॉप 50 प्रश्न। हमने सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड इंपॉर्टेंट लिए हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, रतबाई भारत की डैश जनजातियों से संबंधित एक नृत्य रूप है। तो रतबाई नृत्य रूप जो है ये कौन सी जनजाति करती हैं? भील जनजाति करती है दोस्तों। ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। रतबाई नृत्य रूप जो है ये भील जनजाति करती हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनाया था? तो सबसे पहले भारत कौन आए थे? पुर्तगाली सबसे पहले भारत आए थे। पुर्तगाली सबसे पहले भारत आए थे। इंडिया सबसे पहले पुर्तगाली आए थे। और पहला पुर्तगाली कौन था? वास्को डिगामा था। वास्को डिगामा को आप याद रखिएगा, वास्को डिगामा पहला पुर्तगाली था जो भारत आया था। और ये कब आया था? चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में वास्को डिगामा भारत आया था। और कौन से बंदरगाह पर उतरा था? कालीकट बंदरगाह पर वास्को डिगामा कालीकट बंदरगाह पर उतरा था जब ये चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में भारत आया था। और 1503 में पुर्तगालियों ने सर्वप्रथम भारत में पहली फैक्ट्री स्थापित की थी। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्यमंडल। मध्यमंडल जो है ये वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? तो मीथेन गैस जो है, जिसे आप सी एच फोर के नाम से जानते हैं, मीथेन गैस एक ग्रीन हाउस गैस है। मीथेन गैस के अलावा कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी एक ग्रीन हाउस गैस है। सी एफ सी जिसे आप क्लोरोफ्लोरो के नाम से जानते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के नाम से जिसे आप जानते हैं, ये भी एक ग्रीन हाउस गैस होती है। अगला क्वेश्चन, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? 1973 में, 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी भारत में। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किस युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा था? तो मानव ने भोजन संग्रह किस युग में प्रारंभ किया था? नवपाषाण युग में मानव ने भोजन संग्रह करना शुरू कर दिया था, नवपाषाण युग में। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। केनोपनिषद किससे संबंधित हैं? तो केनोपनिषद जो है दोस्तों ये यजुर्वेद से संबंधित हैं। केनोपनिषद जो है ये यजुर्वेद से संबंधित हैं। और सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो याद रखिएगा सबसे पुराना वेद जो है ये ऋग्वेद है। ऋग्वेद जो है ये सबसे पुराना वेद है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका क्या कारण है? तो पक्षी अपनी गर्दन क्यों सबसे ज़्यादा हिलाते हैं? तो इसका कारण ये है दोस्तों, क्योंकि पक्षियों की आंखों की जो पुतली है वो घूम नहीं सकती, इसीलिए पक्षी अपने सिर को ज़्यादातर हिलाते रहते हैं। आपने ऐसा देखा होगा, पक्षी जो है अपनी गर्दन को सबसे ज़्यादा हिलाते हैं क्योंकि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि मुर्शिद कुली खान डैश के नवाब थे। तो मुर्शिद कुली खान कहाँ के नवाब थे? ये बंगाल के नवाब थे दोस्तों, बंगाल के नवाब थे मुर्शिद कुली खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, my journey transforming dreams into action नामक पुस्तक निम्न में से किसकी आत्मकथा है? एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। My journey transforming dreams into action पुस्तक जो है ये एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2016 में साक्षी मलिक ने निम्नलिखित में से किस भार वर्ग में एक ओलंपिक पदक जीता था? तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में साक्षी मलिक ने ओलंपिक पदक जीता था। 2016 में जो रियो ओलंपिक हुए थे इसमें साक्षी मलिक ने तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में ओलंपिक पदक जीता था। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायुदाब डैश होता है। तो जहां पर वायुदाब उच्च होता है, हाई होता है, वहां पर संपीड़नों का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, तमिल डैश की शासकीय भाषा है। पुडुचेरी की शासकीय भाषा है तमिल। तमिल जो है ये पुडुचेरी के शासकीय भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्विनिश्चय या माधव निधान निम्नलिखित में से किस लेखक की कृति है? माधवकर की कृति है दोस्तों। ऋग्विनिश्चय जो है ये माधवकर की कृति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रमादित्य छठा निम्नलिखित में से किस वर्ष सत्ता में आया था? एक हजार छिहत्तर ईस्वी में सत्ता में आया था। विक्रमादित्य छठा जो है ये एक हजार सत्ता में, एक हजार छिहत्तर में सत्ता में आया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राजा के शासनकाल के दौरान बीजापुर जिले के पट्टदकल में संगमरमेश्वर के मंदिर का निर्माण किया गया था? विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में किया गया था। विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में पट्टदकल में संगमरमेश्वर के मंदिर का निर्माण किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गुप्तकालीन साहित्य का स्वर्णयुग किसके समय को कहा जाता है? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल को गुप्तकालीन साहित्य का स्वर्णयुग कहते हैं, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल को। अगला क्वेश्चन, बुद्ध चर, बुद्ध द्वारा रचित बौद्ध धर्म का ग्रंथ कौन सा है? धम्मपद है दोस्तों। धम्मपद जो है ये बुद्ध के द्वारा रचित बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। मालविकाग्निमित्रम का नायक पुष्यमित्र शुंग से किस प्रकार संबंधित हैं? उसका पिता था दोस्तों, पुष्यमित्र शुंग का पिता था। मेंडेलीफ की आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कॉलम को क्या कहा जाता है? वर्ग कहते हैं दोस्तों, ग्रुप्स कहा जाता है। मेंडेलीफ की आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कॉलम को ग्रुप्स कहते हैं, वर्ग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र संघ का गठन किस युद्ध के अंत में किया गया था? तो प्रथम विश्व युद्ध के अंत में राष्ट्र संघ का गठन किया गया था, प्रथम विश्व युद्ध के अंत में। और प्रथम विश्व युद्ध जो है ये 1914 ईस्वी में शुरू हुआ था और 1918 ईस्वी तक चला था, यानी कि चार वर्षों तक लगातार प्रथम, प्रथम विश्व युद्ध चला था, लगातार चार वर्षों तक।
अधिकांश सरीसृपों में एक डैश होता है, तीन कक्षीय हृदय पाया जाता है। अधिकांश सरीसृप जो होते हैं उनमें थ्री चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, कौन सी धातु पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो एल्युमिनियम धातु है दोस्तों, एल्युमिनियम धातु है जो पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, एल्युमिनियम धातु है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन ए है एस्कर्बिक अम्ल जो है नींबू में पाया जाता है, मल्टोज जो है माल्ट में पाया जाता है, एसिटिक अम्ल जो है दोस्तों ये सिरके में पाया जाता है, ना कि दही में। एसिटिक अम्ल किस में पाया जाता है? सिरके में पाया जाता है। और दही जो है लैक्टिक, दही जो है दोस्तों ये लैक्टिक अम्ल, दही में क्या पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। दही में क्या पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ना कि एसिटिक अम्ल। तो ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये सही सुमेलित नहीं है। एसिटिक अम्ल पाया जाता है सिरके में और दही में पाया जाता है लैक्टिक अम्ल, और फार्मिक अम्ल जो है ये चींटी में पाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर पढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है? तो लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है? शब्दकोश के संयोजन से है। लेक्सिकोग्राफी का संबंध शब्दकोश के संयोजन से है। प्रकाश वर्ष होता है, तो प्रकाश वर्ष क्या होता है? प्रकाश वर्ष क्या होता है दोस्तों? प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कार्य का मात्रक क्या होता है? तो कार्य का मात्रक आप सभी जानते हैं जूल होता है। जूल जो है कार्य का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत शक्ति की इकाई क्या होते हैं? विद्युत शक्ति की यूनिट क्या होती है? तो आप सभी जानते हैं विद्युत शक्ति की जो यूनिट होती है वाट होती है। वाट विद्युत शक्ति की यूनिट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है दोस्तों। फोर्स का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु निम्नांकित में से कौन सा प्रयुक्त होता है? खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए बेंजोइक अम्ल का प्रयोग करते हैं। बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए। प्रशीतन खाद्य परिरक्षण में मदद करता है। जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की दर कम करके प्रशीतन खाद्य परिरक्षण में हेल्प करता है। जैव रासायनिक अभिक्रियाओं की दर कम करके, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यूरिया है, तो यूरिया क्या होता है? एक नाइट्रोजन युक्त अकार्बनिक यौगिक होता है। यहाँ पर ऑप्शन ए और बी सेम हो गए हैं, तो ऑप्शन ए और बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत होता है, तो यूरिया में नाइट्रोजन कितने प्रतिशत पाया जाता है? 46 से 47% पाया जाता है। 46 से 47% यूरिया में नाइट्रोजन पाया जाता है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रित उर्वरक है? तो मिश्रित उर्वरक कौन सा होता है? यूरिया होता है दोस्तों। यूरिया जो है ये एक मिश्रित उर्वरक होता है।
अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई होती है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ये विभवांतर की इकाई होती है, वोल्टेज की इकाई होती है। आवृत्ति को मापा जाता है। आवृत्ति को किस में मापते हैं? हर्ट्ज में मापा जाता है, हर्ट्ज में आवृत्ति को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है। तो प्रकाश वर्ष जो है ये किसकी इकाई होती है? दूरी की इकाई होती है और दूरी की सबसे बड़ी इकाई होती है प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारसेक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक बराबर होता है। तो एक पारसेक जो होता है वो 3.25 प्रकाश वर्ष के बराबर होता है, 3.25 प्रकाश वर्ष के बराबर होता है एक पारसेक। अगला क्वेश्चन है कि पारसेक मात्रक है। तो पारसेक जो होता है ये भी एक दूरी का मात्रक होता है, जो कि दूरी का सबसे बड़ा मात्रक होता है। दूरी का अगर सबसे बड़ा मात्रक पूछा जाए तो पारसेक होता है दूरी का सबसे बड़ा मात्रक। अगला क्वेश्चन, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है? तो सेंटीमीटर को अगर हम 0.39 से गुणा करेंगे तो हमें इंच प्राप्त होगा, क्योंकि एक इंच में दोस्तों याद रखिएगा एक इंच में कितना होता है, एक इंच में 0.39 सेंटीमीटर होता है। एक इंच में 0.39 सेंटीमीटर होता है, एक इंच में 0.39 सेंटीमीटर होता है, इसीलिए 0.39 से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ओलेरीकल्चर कहते हैं। जो पौधे सब्जी के लिए काम आते हैं उनके स्टडी को ओलेरीकल्चर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, विटीकल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्पादित होता है? विटीकल्चर के अंतर्गत अंगूर की खेती की जाती है, अंगूर का उत्पादन किया जाता है विटीकल्चर के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु विज्ञान अध्ययन करता है। तो जंतु विज्ञान जूलॉजी जीवित और मृत जानवरों का अध्ययन करता है, मरे और जीवित जानवरों का अध्ययन करता है जूलॉजी। अगला क्वेश्चन, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? फूलों का अध्ययन जो है एंथोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, एंथोलॉजी के अंतर्गत फ्लावर्स की स्टडी किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है? तो टार्टरिक अम्ल होता है दोस्तों। टार्टरिक अम्ल जो है ये अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद है होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे। कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसे लगी। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए तो हम ऐसी और भी वीडियो जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।